बच्चों, कैसे आप सभी? होप करती हूँ कि सभी बहुत अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सूरदास जी का जीवन परिचय। सो let's start start करते हैं और मैं आपको समझाते चलती हूँ। साथ में अगर आप चाहें तो आप इसे नोट कर सकते हैं, नहीं तो आप सुन भी सकते हैं, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए सूरदास का जीवन परिचय देख लेते हैं। सूरदास जी का जन्म सन 1478 में माना जाता है। मतलब उनका जन्म कब हुआ था? 1478 में ऐसा माना जाता है। मतलब किसी को पता नहीं है कि उनका जन्म एग्जैक्ट कब हुआ था। चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में माना जाता है। एक मान्यता के अनुसार उनका जन्म मथुरा के निकट रुनकता या फिर रेणुका क्षेत्र में हुआ था। मतलब ऐसा माना जाता है कि उनका जो जन्म था कि वो मथुरा के निकट, क्योंकि कृष्ण भक्त थे तो आप उसी से उसको जोड़ सकते हैं कि हाँ ठीक है, मथुरा के निकट। अगर आपको एग्जाम में रुनकता या रेणुका नहीं याद आए तो मथुरा के निकट हुआ था, ऐसा भी माना जाता है। इस टाइप से भी आप लिख सकते हैं, आपके नंबर नहीं कटेंगे। तो कहाँ हुआ था? रेणुका क्षेत्र में हुआ। जबकि दूसरी मान्यता के अनुसार, मतलब एक और मान्यता है, उसके अनुसार उनका जन्म स्थान दिल्ली के पास सीही में माना जाता है। महाप्रभु वल्लभाचार्य के शिष्य, मतलब उनके गुरु कौन थे सूरदास जी के? वल्लभाचार्य। सूरदास अष्टछाप के कवियों में सर्वाधिक प्रसिद्ध थे। वे मथुरा और वृंदावन के बीच गऊ घाट पर रहते थे और श्रीनाथ जी के मंदिर में भजन कीर्तन भी करते थे। सन पंद्रह सौ तिरासी में पारस पारसौली में उनका निधन हो गया था। कब हुआ था उनका निधन? पंद्रह सौ तिरासी में। जन्म कब हुआ था? चौदह सौ अठहत्तर में मथुरा के निकट, ठीक है, रुनकता नामक जगह या रेणुका नामक जगह पे हुआ था। मृत्यु कब हुई? पंद्रह सौ तिरासी में पारसौली में उनका निधन हो गया था। उसके बाद इन उनके तीन ग्रंथों में सुरसागर, साहित्य लहरी और सुरसारावली और सुरसारावली में सुरसागर ही सर्वाधिक लोकप्रिय हुआ। मतलब उनके तीन ग्रंथ हैं, कौन कौन से? सुरसागर, साहित्य लहरी और सारावली, ठीक है, सुर सारावली, सुरसागर, साहित्य लहरी और सुर सारावली, इन तीनों में से सुरसागर जो था वो सबसे ज्यादा लोकप्रिय हुआ, ठीक है। खेती और पशुपालन वाले भारतीय समाज का दैनिक अंतरंग चित्र और मनुष्य की स्वाभाविक वृत्तियों का चित्रण सूर की कविता में सूरदास की सूरदास जी की कविताओं में मिलता है। सूरदास जी वात्सल्य और श्रृंगार के श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। कृष्ण और गोपियों का प्रेम सहज मानवीय प्रेम की प्रतिष्ठा करता है। मतलब उन्होंने अपने जो कविताओं के जरिए कृष्ण जी और गोपियों के प्रेम को बहुत ही अच्छे तरीके से, मतलब सही ढंग में या अच्छी, बहुत ही आ, मतलब रोचक ढंग में दिखाया है। सूर ने मानव सूरदास जी ने मानव प्रेम की गौरव गाथा के माध्यम से सामान्य मनुष्यों को हीनता बोध से मुक्त किया और उनमें जीने की ललक भी पैदा की। उनकी कविता में ब्रज भाषा का निखरा हुआ रूप है, वह चली आ रही लोकगीतों की परंपरा की ही श्रेष्ठ कड़ी है। तो इस तरीके से इनका जीवन परिचय खत्म होता है। I hope कि आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा वीडियो। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you, thanks for watching.